क्रिकेट को लेकर लोगों का जुनून कभी कम नहीं रहा। टीम इंडिया के खिलाड़ियों के फैन कई बार सुरक्षा घेरा तोड़कर मैदान पर पहुंच जाते हैं। कई फैन ऐसे होते हैं जो अपने पसंदीदा खिलाड़ी का टैटू अपने शरीर पर बनवा लेते हैं। लेकिन हाल ही में हैरान करने वाला मामला सामने आया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तमिलनाडु के अरियालुर जिले में विराट कोहली के एक फैन ने रोहित शर्मा के फैन की हत्या कर दी। जी हां, चौंकिए मत, ये बिल्कुल सच्ची वारदात है। रोहित शर्मा के फैन के मर्डर की खबर सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रही है और इसके वायरल होने के बाद ट्विटर पर कोहली को गिरफ्तार करने की मांग तक उठ चुकी है। एक शख्स जो रोहित और मुंबई इंडियंस का फैन है, उसकी हत्या का आरोप कोहली और रॉयल चैलेंजर्स के फैन एस धर्मराज पर लगाया जा रहा है। सोशल मीडिया पर विराट कोहली को गिरफ्तार करने की मांगें उठ रही हैं। धर्मराज और विघ्नेश मल्लूर के पास सिडको इंडस्ट्रियल एस्टेट गए थे। यहां दोनों ने शराब पार्टी की और इस पार्टी के दौरान दोनों के बीच क्रिकेट को लेकर बहस शुरू हो गई और इसी बीच विघ्नेश ने आरसीबी का मजाक उड़ा दिया। ये बात धर्मराज को इतनी बुरी लगी कि उसने क्रिकेट के बल्ले से पीटकर उसकी हत्या कर दी। यहां पर दोनों फैंस एक दूसरे से झगड़े, शराब पार्टी चल रही थी, दोनों में किसी बात को लेकर बहस हुई और उसके बाद क्रिकेट के बल्ले से ये हत्या हुई। रोहित के फैन की हत्या की खबर के बाद सोशल मीडिया पर कई तरह के रिएक्शन देखने को मिले। ट्विटर पर कुछ लोगों ने कोहली को गिरफ्तार करने की मांग की। ट्विटर पर अरेस्ट कोहली हैशटैग ट्रेंड करने लगा। दूसरी ओर कोहली के फैंस ने इस हैशटैग को बेकार करार दिया। कोहली के फैंस ने लिखा, इस हैशटैग को ट्रेंड कराने वालों को सोचना चाहिए, इसका कोई सेंस नहीं है। जिसके बाद ये मामला सुर्खियों में है। अब देखना होगा आगे क्या कार्रवाई होती है, क्योंकि सोशल मीडिया पर अरेस्ट कोहली ये हैशटैग ट्रेंड कर रहा है। तो क्या है वीडियो पर आपकी राय, कमेंट करके बताइए और तमाम खबरें सबसे पहले देखते रहने के लिए बने रहिए inkhabar के साथ।
inkhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।